आप देख रहे हैं चैनल टेक्निकल आटो मोवाइल 009 मेरी वीडियो को लाइक करने के लिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मैं आपका तही दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ यह जो हमारे पास गाड़ी है यह स्विफ्ट गाड़ी है जो की 2021 मॉडल गाड़ी है तो इस गाड़ी में हमें इशु यह आ रहा है कि इसका जो स्टेरिंग है वो एक गम से हाड है और साथ में इसका स्पीड़ोमिटर वर्क नहीं कर रहा है तो देखते हैं आपको ले चलते हैं कर्योंकोर है क्लस्ट्रमीटर कर और दिखाते हैं इसमें कौन-कौन सी हमें लाइट आ रही है तो ये दिखिए ये इसका कलस्टरमेटर है तो आपको दिखाने की कोशी कर रहे है हमने गाड़ी का भी हमने अगनिशन ओन किया है तो ओन करने के बाद हम गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं तो जे देखिए, अब ये अगनिशन को दुवारा से हमने आउप किया, आउप करने के बाद अगनिशन को आउन किया, आउन करने के बाद हम गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं, आखिर इस गाड़ी में हमें प्रॉल्म क्या फेस हो रही है, तो जे देखिए गाड़ी का तो जैसे ही हमने गारी को स्टार्ट किया, तो आप देख हारे होंगे इसमें एक Levis की और हैंब्रेक की की लाइट और साथ में हमें влиड़ लाइट ग्लोइंग हो रही जा यह तीनों लाइटे इस गारी में हमें फेंग से इसकी वज़ा से हमारी गाड़ी में जो इसका स्टेरिंग है वो इदम से हाड है और साथ में इसका स्पीडो मिटर भी वर्क नहीं कर रहा है तो यह देखिए यह इसकी लाइट और हैंड्राइक लाइट ले रहा है और साथ में हमें एमलाइट भी ग्लोइंग हो रही है तो हम तो सबसे पहले हम्हादी को स्कैन डूल लगाएंगे स्कैन डूल लगाने के बाद देखेंगे इसमें आफिट कौण सा २रय वह तो यह dzieciू हैय अभी हम गाडी स्पेटर में टालें चाहरा है और नियुक्तएिश और उद्रॉप सब्सक्राइब तो जे देखी अभी हमने गाड़ी को scan tool लगाया scan tool लगाने पर हमें इसमें चार code आ रहे हैं जो चारो के चारो code हमें current में शो हो रहे हैं तो सबसे जो पहले code हमें आ रहा है वो आ रहा है U0121 code आ रहा है lost communication with ABS equal to EPS का वो जो second code हमें आ रहा है वो आ रहा P0500 vehicle speed sensor circuit A का code बता रहा है और जो हमें third code आ रहा है C1161 can involved data का code आ रहा है और चार नमर जो हमें जो code आ रहा है वो आ रहा B1840 vehicle speed involved data का code हमें बता रहा है तो आप भी देखेंगे आप दियान से देखेंगे ये चारों के चारों में code करंट में हमें शो हो रहा है तो आपको मैं दिखाने की कोशी करूँगा आप दियान से देखेंगे तो ये चारो के चारो हमें कोड करंड में शो हो रहे हैं तो इन कोड के उपर भी हम खाम करेंगे आखिर ये किस चीज के कोड है तो उसके लिए हमें क्या-क्या चेक करना है तो बने रही है वीडियो के साथ तो यह देखिए यह चारों के चारों हमें कोड करण में शूद तो हम सबसे पहले इसका फ्यूज चेक करेंगे तो हमें जो इसमें प्रॉपर हमें आ रही है जह नहीं हम चेक करेंगे मुल्टि फंक्शनल आटो टेसल के साथ तो जेखिए हमारे पास है मुल्कि फंक्शनल आटो टेसल है तो मिल रही है लिए जो हमारी बॉल्टर जाइब परापर आ रही है तो अभी हम इसकी ग्रोंड को भी चेक करेंगे तो आप देख पार हैं यह जिए इसकी ग्रोंड जीड़ो आ रही है तो हमाई जो सप्लाइय के फ्यूटर भी कोके ओक है इसमें भी कोई प्रॉलम नहीं है अभी हम हमारी जो voltage वोर्म पर टू आ रही है तो इसकी जो गौन आ रही है वह जीरो आ वह लिकुँ सही हा रही है इसमें भी कोई प्रॉलम नहीं है तो हमारे फिर प्रॉलम नहीं है तो हम स्कैन टूल की मदद से चेक करेंगे इसके जो सप्वलन चीज आरह, जैसे काम होगा धरर, हमारि सब्सक्राइब रही है तो वाइरिंग हारने चेक कर लिए अभी हम इसका एविस को चेंग करके देखते हैं तो उसके लिए हम इसकी जो फिटिंग को देंगे तो जी देखिए अभी हम बैटरी को बाहर निकालेंगे बैटरी को बाहर निकालेंगे उसके साथ जो फिटिंग लगी होती है उसक सबसे पहले प्रेक एल को आपने अच्छी तरह से खाली कर ले ले लिए तो उसके पाद आपने एवियस जॉन्ड को खोलना तो इस तरह से हम इवियस जुनूट को खोल ले हैं इसकी जो खुल लगी होती है उस फिटिंग उसारी को हम खोड़ लेंगे तो आप देखते रही है इस तरह से हमने फीटिंग हो भी कोल को लेना है तो तो जे देनिए हमारा जो पुराना आदीए हम और बार निकाला है लोग आप बार निकालेंगे। तो इसके अंदर हमारा ABS यूनिट है उसको हम fit करेंगे इस गाड़ी के ओपर unit को हम fit करेंगे तो जा देखिए हमारा ABS यूनिट तो ये एक दम से नया है तो इसको हम गाड़ी पे fit करके दिखते हैं प्रोल्म हमारी सालोप होती है या नहीं तो अभी हम इसकी fitting कर रहे हैं तो आप इसको द्यान से देखेंगे इसके उपर आठाट वैंकe अपने पॉल लेने हैं यहां पर हमारी पाइप फिट होती है तो यह देखिए आपको दिखाने की मैं कोशिशी कर रहा हूं अंदर डस्ट बगएरा ना जाए इसलिए सेफटी के लिए बॉल्ट लगाए होते हैं आटो के आटो आपने बॉल्ट खोल लेने हैं उसके बाद हम इस जिनूट को गाड़ी के ओपर फिट करेंगे अभी हम जो न्यू एवियस असेंबली है उसको गाड़ी के ओपर फिट करेंगे तो जी देखिए हमने जो पुराना खोला था उस पर जगा हम न्यू एवियस जिनूट को फिट कर रहे हैं तो इस तरह से जो ब्रैक्ट बगएरा हमने लगा लिया तो इसकी जो फिटिंग हमने को ली थी दुबारा से हम इसकी फिटिंग को करेंगे तो इस तरह से प्रॉपर से आपने इसको फिट कर लेना है तो जो पाइप बगएरा आपने दुबारा से फिट करनी है उसकी ब्रेकल की लिकेज को आपने अच्छी तरह से चेक कर लेना है तो यह देखिए अभी हम इस तो इता हैं यो नीवक फिट कर लिया तो अभी हम इसकी जो बै AR निकाली थी स्कॉं कों दबारा से रिपिट करेंगे और गाड़ी का हम स्टाठ करके देखते तो गारी को लगाएंगे जो जो हमने फिट इंग उली थी दोबारा से उसको हम दोबारा फिट करेंगे तो इस तरह से आपने फिट कर लेना है तो यह देखिए अभी हम गाड़ी की बैटरी को लगाएंगे बैटरी लगाने के बाद हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करने के बाद हम इसकी ब्रेक ब्लीडिंग करेंगे तो सबसे पहले हमने ब्रेक ब्लीड करनी है, ब्रेक ब्लीड करने के बाद आपको दिखाते हैं अब हमने गाड़ी के ओपर ABS जिनूर्ट को फिट किया हुआ तो आपने एक नोटिस की होगी जैसे हमने हाइडरल को फिट किया तो आप देख पा रहे होगे हमारी जो EBS की लाइटा वो ब्लिंक कर रही है आप दियान से देखेंगे तो हमारी जो EBS की लाइटा वो ब्लिंक कर रही है जबकि पहले स्टिल रह रहे थी तो अभी हम scan tool की मदद से इसको जो hydraulic system है break up उसको calibration करेंगे scan tool की मदद से हमने scan tool ले लिया है तो अभी हम इसकी hydraulic unit को calibration करेंगे इस तरह से तो आपने scan tool ले ले लेना तो इसके लिए आपने जो handbrake है इसको अपने release कर देना तो calibration करने से पहले अपने hardware को release कर ले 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 लेगे तो हम एक-एक wheel को select करेंगे तो जे देखे अभी हमने scan tool लगा लिया गाड़ी पे तो अभी हम इसको जो front right whole it को select करें इस ty DR तो जे देखे हमने right front wheel ii को select किया तो उसके बाद हम दुवारा से next करेंगे तो इस करेंगे इस तरह से तो यह दिखिए दोबारा से प्रसेसिंग करदा है तो यह हमारा प्रसेस पूर हो गया एक वील का तो अभी हम दोबारा इसका जो लेफ्ट फ्रंट वील को दुबारा से करेंगे इस तरह से स्लेक्ट करेंगे तो दुबारा से हम नेक्स्ट करेंगे इस तरह से नेक्स्ट करने के बाद आप देपारेंगे इस तरह की ग्रीन पट्री प्रुसेस करेंगे तो वो complete होने के बाद दोबरह हमें इसको next करेंगे तो अजी देखे हमने next किया तो इस तरह से हमारा जो second वीन हा बुटी उसकी processing पूर रहिए होगी हम third wheel को select करेंगे राइट rear wheel को हम select करेंगे इस तरह से तो ये देखी राइट rear wheel को हमने select किया सेलेक्ट करने के बाद दुबारा से हम नेक्ट करेंगे तो देखिए नेक्ट किया के बाद ग्रीन पटी जाएगी तो दुबारा से हम इसको नेक्ट करेंगे जो चार नमर का वीला उसको सेलेक्ट करेंगे लेफ्ट रियर विल को सेलेक्ट करेंगे तो इस तरह से प्रोसेसिं कर लिया तो आप देख पा रहे होंगे गाड़ी अभी हमारी स्टार्ट है तो इसमें देखिए तीनों में से कोई लाइट नी आ रही तो आप देख पा रहे हैं हमारी गाड़ी स्टार्ट है तो मैं आपको दुबारा से दुखाता हूं जी देखिए हमने गाड़ी का करने के बाद दुबारा से हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे इस तरह से तो यह दिखिए इसमें कोई भी लाइट नहीं आ रही है अभी हम गाड़ी को ड्राइब करके देखते हैं तो यह दिखिए हम गाड़ी को ड्राइब कर रहे हैं तो आप देख पा रहे होंगे इसके जो स्पीडोमेटर वरली नीटल है वो हमारी 60 के आसपास जा रही है तो हमारा स्पीडोमेटर भी वर्किंग चुरूए हो गया स्टेरिंगी भी हमारा सही हो गया थो एंलाइट भी इसमें कोई नहीं आ रही है तो फाइनली हमने एवीज उनुट को चेंज किया तो हमारी जो तौब अगर वीडियो अच्छी लगे लाइप करें इसमें को अगर रिघर करें अगर चैनल पे ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं ऐसे ही information वीडियो के साथ Thank you for watching my video Thank you